जब जब दोस्तों मार्केट बहुत बड़ा गैप ओपनिंग होता है, 15 मिनट बाद ही बोल देता है मेरा हो गया, अब मैं सोने जाता हूं भाई, मुझे कोई मोमेंट ही नहीं देना। और वही आज के दिन हुआ दोस्तों, कंप्लीटली साइडवेज मार्केट 10 बजे के बाद। और अगर आपने अभी तक मेरे फ्री वाले Telegram चैनल पे नहीं ज्वाइन किया तो जाके ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि जो भी लोग ज्वाइन किए हैं उनका पैसा बचा मेरे भाई, वो ट्रैप से बच गए, क्योंकि आज के दिन जो भी मैं लेवल दिया वो एक्टिवेट ही नहीं हुआ। अगर एक्टिवेट होता तो ही तो ट्रेड बनता, वो एक्टिवेट हुआ ही नहीं दोस्तों, क्योंकि मार्केट कंप्लीटली साइडवेज था। बट कल के दिन जो लेवल एक्टिवेट हुआ था बहुत अच्छा मोमेंट मिला था। आज का दिन का मैं एग्जांपल दिखाऊंगा, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, प्लीज आप जाके ज्वाइन कर लीजिए। मैं क्यों पता है ज्वाइन करने के लिए बोल रहा हूं, क्योंकि देखिए कल के दिन सीधे मैंने बोला था 46,966 के ऊपर दो ग्रीन कैंडल क्लोज करेगा तो हम कॉल बाय करेंगे। उसके बाद अगर आपने देखा होगा दोस्तों, दोनों ग्रीन कैंडल क्लोज किया और जो मोमेंट दिया भाई, गजब का मोमेंटम था। और इवन हमने ऑप्शन पे भी बहुत अच्छा पैसा कमाया। अगर मैं आज की बात करूं, एक ही एग्जांपल दूंगा, बाकी आप जाके देख लीजिए। जैसे मैंने निफ्टी का बोला 21,200 के ऊपर अगर 2-5 मिनट का ग्रीन कैंडल क्लोज करेगा तो कॉल बाय करना है, जो कि एक्टिवेट हुआ ही नहीं। बाद में मैंने स्क्रीनशॉट भी सेंड किया, आप देखिए वो कंडीशन ही नहीं हुआ, साइडवेज हो गया। तो यहां पे आप बच जाते ना यार फंसने में, क्योंकि लोग कॉल बाय कर लेते हैं बिना कोई सेटअप के। इसीलिए मैं कहता हूं दोस्तों आप जाके ज्वाइन कर लीजिए। और कल के दिन सेंसेक्स एक्सपायरी है, उसका ये डेडिकेटेड स्पेशल वीडियो है, और आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो यही तो गलती करते हैं यार। आप लोग बोलोगे कि एक ही वीडियो में आप सेंसेक्स का बता रहे हो, तो निफ्टी, बैंक निफ्टी, फिर निफ्टी का कहां गया, जो कि दोस्तों अगला सेकंड वीडियो आधे घंटे में मैं अपलोड करने वाला हूं, तो वो जाके आप देखेंगे। बट एक ही रिक्वेस्ट है, उसको देखने के लिए आप प्लीज सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, तभी जाके आपको मिलेगा। और ये वीडियो प्रॉपर सेंसेक्स के ऊपर डेडिकेटेड रहेगा। कल सेंसेक्स का एक्सपायरी है, उसका ऑप्शन चेन, सब कुछ हम स्टेप बाय स्टेप डिस्कस करेंगे। चलिए सीधे हम स्टार्ट करते हैं दोस्तों। और अगर आपने कोई भी कॉल पुट होल्ड किया है प्लीज कमेंट करके बता दीजिए, क्योंकि जो लोग कल के दिन कमेंट किए हैं, मैं हमेशा प्रॉमिस करता हूं ये कि हर एक कमेंट का रिप्लाई देता हूं। और कल के दिन जो भी लोग कॉल होल्ड करके गए थे उनको मैंने आज के दिन 8:50 के आसपास रिप्लाई दे दिया था कि भाई मार्केट बहुत बड़ा गैप अप खुल रहा है, प्रॉफिट बुक कीजिए, एंजॉय कीजिए। और जो भी लोग मुझे कमेंट किए थे कि सर पुट होल्ड है, पुट होल्ड है, मैं उनको आप जाके देख लीजिए, मैं यही बोला था गुड मॉर्निंग भाई, आज के दिन आपके लिए सैड न्यूज है, मार्केट बहुत बड़ा गैप अप खुल रहा है, लॉस बुक कीजिए। अब जो लोग लॉस बुक नहीं किए मेरे बात सुन के और वो एवरेज करते रह गए, उनको पता चल गया कि यार नहीं करना है एवरेज, लोग यही गलती करते हैं। और मैं बोल बोल के थक जाता हूं कि आप कमेंट कीजिए, मैं प्रॉब्लम का सॉल्यूशन दूंगा, बस उसके बदले में एक ही चीज मांगता हूं कि आप सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए। चलिए स्टार्ट करते हैं दोस्तों बात को। अगला वीडियो में बैंक निफ्टी फिन निफ्टी का लाने वाला हूं, यहां पे सिर्फ और सिर्फ हम सेंसेक्स का ही लाइक एनालिसिस करेंगे, ठीक है। सेंसेक्स का हीरो जीरो भी डिस्कस करेंगे। तो पहला व्यू मेरा सेंसेक्स का, अगर कल के दिन फ्लैट या फिर गैप डाउन खुला और थोड़ा साइडवेज हुआ और 70,602 ये अगर ब्रेकआउट कर देता है कल के दिन सेंसेक्स, then definitely दोस्तों हम कहीं ना कहीं कॉल बाय करेंगे, ठीक है। इसके पीछे क्या रीजन है, देखिए धीरे धीरे ही सही, अगर आप देखोगे आज के दिन मार्केट गैप अप खुला, ये मूव दिया, उसके बाद साइडवेज हुआ हुआ हुआ, इसलिए मैं कहा कि भाई 10 बजे के बाद तो कोई मोमेंट था ही नहीं। तो यहाँ पे जो हाई था दोस्तों, ये हाई को अगर आप देखोगे कहीं ना कहीं आज के दिन सेंसेक्स ने ब्रेकआउट दिया, ठीक है। ब्रेकआउट दे के अगर आप देखोगे थोड़ा साइडवेज हुआ और आखिर में आके फिर यहाँ पे क्लोज हुआ, तो कहीं ना कहीं स्ट्रेंथ तो थोड़ा सेंसेक्स में दिख रहा है, थोड़ा क्या ज्यादा दोस्तों, इतना बड़ा गैप ओपनिंग होने के बाद भी सस्टेन किया, बड़ी बात है, क्योंकि ज्यादातर मार्केट सस्टेन नहीं करता गैप अप खुलने के बाद। मैं खुद बोलता हूं अपने वीडियो पे प्रॉफिट बुक आएगा और सेल के साइड जाएगा। तो अगर आप देखोगे दोस्तों मार्केट कहीं ना कहीं सस्टेन किया और आज का जो डे हाई है वो है 70,602, इसी के आसपास आके सेंसेक्स ने क्लोज दिया। तो कल फ्लैट खुला साइडवेज होके जैसे ही दोस्तों ब्रेकआउट देगा तब डेफिनेटली हम कॉल बाय करेंगे। ये क्लियर हो गया दोस्तों, पहला व्यू आपको पूरे के पूरे क्लियर है। ओके, प्लान नंबर ए क्लियर है। प्लान नंबर बी ये तो आपको पता चल गया, रेजिस्टेंस ब्रेकआउट होते ही again go with the flow, trend के साथ जाएंगे, ठीक है। दूसरी बात, अगर कल के दिन फ्लैट या फिर गैप डाउन खुला और साइडवेज होके 70,379 इसके नीचे प्राइस एक्शन दिखना चाहिए। देखिए प्राइस एक्शन का मीनिंग मैं बता देता हूं आपको, लाइक this कि मार्केट एक दो रेड कैंडल मारेगा, थोड़ा ग्रीन मारेगा, फिर से अगर लो को ब्रेक कर रहा है ना तो आपको एक कंफर्मेशन मिल जाता है। मैं ऐसे नहीं बोल रहा हूं कल 70,379 के नीचे 5 मिनट का रेड कैंडल क्लोज करते हैं पुट बाय करो या फिर 10 मिनट सस्टेन, नहीं, प्रॉपर प्राइस एक्शन दिखना चाहिए तब जाके दोस्तों कहीं ना कहीं सेल करने में मजा आता है, एक प्रॉपर सेटअप बनता है यार। क्योंकि कल के दिन मार्केट अपसाइड का यहाँ पे आज के दिन मूव दिया, उसका डिप मारा, यहाँ पे आप देखिए सपोर्ट क्रिएट किया, ऊपर गया, फिर डिप मारा, सपोर्ट क्रिएट किया, ऊपर गया। तो मेरे भाई कल के दिन 70,379 के नीचे अगर आएगा, जहां पे ऑलरेडी अगर आप देखोगे दो बार सपोर्ट लेके ऊपर गया है, तब जाके मार्केट नीचे आएगा। क्लियर हो गया। अब ड्राइंग रिमूव करते हैं और एक अलग सा व्यू थोड़ा डिफरेंट आजकल रह रहा है। मतलब आजकल मार्केट का यही बिहेवियर है कि भाई गैप अप भी खुल जाता है ना तब भी और ऊपर जाने लगता है, जो कि मेरा एक्सपीरियंस के हिसाब से पहले ऐसे नहीं होता था। गैप अप खुलने के बाद 99% टाइम मार्केट में प्रॉफिट बुकिंग ही देखने को मिलता था। ठीक है, मार्केट का स्ट्रक्चर धीरे धीरे चेंज हो रहा है, तो कल के दिन अगर बहुत बड़ा गैप अप खुला तो मैं आज ये नहीं बोलूंगा कि सेल कर दो बोल के, कंडीशन कुछ देने वाला हूं। कल देखिए दोस्तों प्लान क्या रखेंगे, कल अगर बहुत बड़ा गैप अप खुला तो 15 मिनट तक जरूर वेट करेंगे, 9:15 से 9:30 तक वेट कीजिए। अब 9:15 से 9:30 तक तीन टाइप का चार्ट बन सकता है। कैसा चार्ट? ऐसे टाइप का कि ऊपर ऊपर 9 9:30 तक, ऐसे कहीं ना कहीं लाइक 5 मिनट का 3 कैंडल बन सकता है, या फिर ऊपर नीचे ऊपर इस टाइप का बन सकता है चार्ट, या फिर ऐसे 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 करके 3 कैंडल 5 मिनट का बन सकता है। ठीक है, उसके बाद आपको करना क्या है, सिंपली 5 मिनट में चाहे ऐसे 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 करके रेंज बने, या फिर साइडवेज हो जाए 15 मिनट, या फिर इस टाइप का रेंज बने, बस उसका लो और हाई को मार्क कर देना है उस रेंज का। ठीक है, और 15 मिनट का बाद 15 मिनट का जो रेंज बनाया है दोस्तों, उसके बाद जिस तरफ भी मार्केट ब्रेकआउट दे रहा है ना, चाहे ऊपर दे नीचे दे, कोई मतलब नहीं, उस साइड ही ट्रेड कीजिए। मतलब मान लेते हैं कल के दिन गैप अप खुला, गैप अप खुलने के बाद ये पहला कैंडल है, ये दूसरा कैंडल है और ये तीसरा कैंडल है। ये तीसरा कैंडल का हाई को मार्क कर देना है, लो को मार्क कर देना है। चौथा कैंडल जैसे ही ब्रेकआउट दे रहा है दोस्तों, यहाँ पे हम कॉल खरीदेंगे। मूव मिलता कि नहीं आज के दिन। ये स्ट्रेटेजी I think बताया था मैंने, एक वीडियो जो बताया था, मैं बताया था दोस्तों, I think दो हफ्ते पहले से वीडियो बनाया था। और दोस्तों सिंपल हम रखते हैं कल के दिन, वही मैं कहना चाहूंगा, ये नहीं बोलूंगा कि एम पैटर्न बनते ही सेल कर लो, लोअर लो बनते ही सेल कर लो, पहला 5 मिनट कैंडल लो टूटते ही सेल कर दो, कर सकते हैं। बट दोस्तों चीजों को थोड़ा मैंने बदल दिया। मेरा व्यू ये है कि कल के दिन गैप अप अगर खुलेगा तो होगा क्या पता है। देखिए कल के दिन सेंसेक्स का एक्सपायरी है, ठीक है। कल अगर बहुत बड़ा गैप अप खुला ना तो 15 मिनट के अंदर जो भी मार्केट रेंज बनाएगा उसका लो और उसका हाई बहुत सारे प्लेयर मार करके बैठे होंगे। दो टाइप के प्लेयर हैं यहाँ पे, जो लोग कॉल बाय करके गए हैं, कल अगर गैप अप खुला तो उनके अकाउंट में प्रॉफिट दिखेगा और वो ये सोचेंगे कि भाई प्रॉफिट तो मिल रहा है बट 15 मिनट का लो अगर टूट जाएगा ना, मैं अपना प्रॉफिट जो भी मिला मैं निकाल दूंगा, बाय कर रहा हूं तो मैं सेल करने वाला हूं, कल के दिन एग्जिट करेंगे तो उसके बाद तो सेल पोजीशन और बाकी बहुत सारे लोग करेंगे तो नीचे आ जाएगा। अगर कल के दिन लाइक साइडवेज होके ऊपर की तरफ फिर ब्रेकआउट कर रहा है तो जो भी लोग पुट बाय किए वो तो लॉस करेंगे ही करेंगे, यानी कि सेल पोजीशन को एग्जिट करेंगे तो बाय में कन्वर्ट होगा। एंड जो लोग कॉल को सेल करके गए ऊपर के इन सारे लेवल पे, उनको और शौक लगेगा आ रही है तो सस्टेन करना है, 15 मिनट के बाद तो फिर मार्केट ऊपर जा रहा है, जैसे आज के दिन गया थोड़ा ही सही, तो मार्केट कहीं ना कहीं फिर शॉर्ट्स कवरिंग के लिए आने लगेगा, धीरे धीरे ऊपर सस्टेन कर लेगा। तो कल के दिन के लिए थोड़ा यूनिक व्यू नहीं तो जो लोग रेगुलरली वीडियो देखते हैं उनको अच्छे से पता है मैं क्या बोलता हूं कि एम पैटर्न बनते हैं ये वो बोल के। बट आज का मूव और अभी अभी इलेक्शन का जो रिजल्ट आया था उस दिन भी इतना बड़ा मूव, तो थोड़ा कहीं ना कहीं मार्केट का स्ट्रक्चर चेंज हो चुका है, ठीक है। और कल के दिन अगर बहुत बड़ा गैप डाउन खुल गया दोस्तों, तो कहीं ना कहीं डब्ल्यू पैटर्न बनते ही हम कॉल ही बाय करेंगे। गैप डाउन खुलने के बाद तो मेरा कोई डाउन साइड का और व्यू नहीं रहेगा, ना कि ये बोलूंगा कि 15 मिनट का ऐसे रेंज वगैरह कहीं ना कहीं ऊपर नीचे ब्रेक डाउन करता है तो आप पुट बाय करो बोल के, थोड़ा डाउटफुल है क्योंकि गैप डाउन खुलेगा तो पता है कहां पे खुलेगा। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे ऑलरेडी दोस्तों एक तगड़ा सपोर्ट है। अगर आप देखोगे यहाँ पे पहले रेजिस्टेंस था, इसके ऊपर आज के दिन मार्केट खुला तो रेजिस्टेंस सपोर्ट बना, मार्केट ऊपर चला गया। तो पता है गैप डाउन खुलेगा तो क्या होगा, यहाँ पे जो लोग पुट बाय करके गए वो प्रॉफिट बुक करेंगे तो डब्ल्यू पैटर्न देखते हैं बाय करेंगे, हायर हाई देखते हैं बाय करेंगे दोस्तों, गैप डाउन खुलते हैं, ठीक है। क्लियर हो गया इतना। अब चले जाते हैं ऑप्शन चेन पे। क्लोज कहां पे दिया है सेंसेक्स? क्लोज दिया है 70,500 के आसपास, हाँ 523 के आसपास क्लोज दिया है दोस्तों सेंसेक्स। अब आ चुके हैं सेंसेक्स के ऑप्शन चेन पे, तो ये हमारे कॉल राइटर, ये हमारे पुट राइटर और 70,500 के आसपास कहीं ना कहीं क्लोज दिया है। तो यहां पे अगर आप देखोगे 70,500 पे ही 3,24,000 से ज्यादा कॉल राइटर, सीधे सीधे आके फ्रंट फुट पे खेले, क्योंकि उसके ऊपर अगर आप देखोगे 70,600 पे 2 लाख मजा नहीं है, 70,700 पे 2 लाख 44,000 मजा नहीं है, उसके ऊपर तो 2 2 2 2 लाख ही यार, कोई स्ट्रेंथ ही नहीं दिख रहा है। कल अगर हाई टूट गया 15 मिनट में, इसीलिए कहा गैप अप खुला 15 मिनट सस्टेन किया तो फिर बाय करेंगे, कोई टेंशन नहीं, ठीक है, ये क्लियर है, क्योंकि ऊपर कहां पे भी कोई कॉल राइटर स्पेसिफिक नहीं दिखाई दे रहे हैं, सिर्फ और सिर्फ 70,500 के लेवल पे 3 लाख है, उसके ऊपर सस्टेन किया तो ऑटोमेटिकली मार्केट आपको ऊपर की तरफ ही जाता हुआ दिखेगा। नीचे की अगर मैं बात करूं दोस्तों, ठीक ठाक सा पुट राइटिंग है 70,400 पे अगर आप देखोगे 3,42,000 से ज्यादा पुट राइटर, उसके नीचे 2 लाख 2 लाख 2 लाख पुट राइटर हैं और 70,000 पे जाके 5 लाख पुट राइटर हैं। तो पुट राइटर स्ट्रांग है, नीचे आने का चांसेस थोड़ा कहीं ना कहीं कम हो जाता है दोस्तों। टेक्निकली भी अगर मैं देखूं तो कहीं ना कहीं यहाँ पे अगर आप देखोगे एक सपोर्ट जोन है जहां से मार्केट कहीं ना कहीं 3 बार टच करके ऊपर गया है, इसके नीचे भी सपोर्ट जोन है, तो इसीलिए पुट राइटर भी स्ट्रांग है, तो नीचे आने का चांसेस थोड़ा कम है, बट 70,400 के नीचे जाएगा तो आपको सेंसेक्स में वीकनेस देखने को मिलेगा। क्लियर हो गया दोस्तों। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, जाके फ्री वाले ग्रुप पे अभी कभी ज्वाइन कर लीजिए प्लीज यार, आप लोग सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस करके ही जाइए, क्योंकि आधे घंटे में मैं सेकंड वीडियो लेके आने वाला हूं। Thank you so much video को पूरा देखने के लिए। Take care, bye and see you.